hello friends, स्वागत है आपका मेरे नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप व्हाट्सअप यूज़र हैं तो व्हाट्सअप पर अगर आप व्हाट्सअप का अपने लिंक शेयर करना चाहते हैं अपने किसी फ्रेंड को और आप चाहते हैं कि वो आपके उस लिंक को कॉपी करके डायरेक्ट आपके व्हाट्सअप पर आ जाए और आपसे वो चैट करे, तो कैसे आप WhatsApp link आप क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप लिंक शेयर कर सकते हैं व्हाट्सअप का, इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ। जैसे आप फेसबुक का या इंस्टाग्राम का लिंक आप अपना शेयर करके किसी भी फ्रेंड को उस पर डायरेक्टली आप अपने फ्रेंड को ऐड कर लेते हैं, तो सेम प्रोसेस व्हाट्सएप पर भी है। व्हाट्सएप पर भी अगर आप अपने लिंक को शेयर करके आप किसी भी फ्रेंड के साथ ऐड होना चाहते हैं तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है इनवाइट अ फ्रेंड। इस पर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर टॉप पे आपको ऑप्शन मिल जाता है शेयर लिंक का। शेयर लिंक पे जैसे आप क्लिक करते हो आपको यहाँ पर कॉपी का ऑप्शन मिलता है, कॉपी कर लेते हो। उसके बाद आप बैक हो जाना है। बैक होने के बाद आपको क्या करना है, जिस भी फ्रेंड को आपको ये लिंक आपको भेजना है उस पर आपको ऐसे सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद अगर वो आपका फ्रेंड उस लिंक को ओपन करता है तो आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस उसको देखने को मिलता है। आपका व्हाट्सअप वो ओपन नहीं होता है, रीडायरेक्ट कर देता है या तो प्ले स्टोर पर या तो व्हाट्सअप बिजनेस मेटा, यहाँ पर आपको क्रोम पर जाकर वो ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि व्हाट्सअप का लिंक आपका ओपन नहीं हो रहा है, डायरेक्ट वो रीडायरेक्ट कर दे रहा है। बट इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने व्हाट्सअप का लिंक आप खुद बना सकते हैं, कैसे आप व्हाट्सअप का लिंक बना के अपने फ्रेंड को डायरेक्ट आप इंटरेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको छोटा सा काम करना होगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। तो व्हाट्सअप का लिंक आपको बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको सिंपल सा काम करना होगा। मैं आपको जो बता रहा हूँ आपको यहाँ पर लिखना है, आपको लिखना है H T T P double dot double slash W A, small में ही रहेगा सब, डब्ल्यू ए डॉट मी। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको प्लस नाइन वन लिख देना है। अगर आप इंडिया के रहने वाले हैं तो plus nine one, other country के अगर आप रहने वाले हैं तो आपको कंट्री का अपने कोड लिख के नंबर, उसके बाद आपको अपना पर्सनल नंबर जिस भी व्हाट्सएप को आपको भेजना है अपने फ्रेंड को, वो नंबर आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे मैं अपना नंबर यहाँ पर लिख देता हूँ। नंबर लिखने के बाद आपको क्या करना है, आपको सेंड कर देना है। देखिए यहाँ पर आपका लिंक बन गया है व्हाट्सएप का। अब जो भी फ्रेंड आपके इस लिंक को ओपन करे वो आपके व्हाट्सएप पर आ जाएगा। ऐसे देख सकते हैं आप, तुरंत वो डायरेक्ट आपके व्हाट्सएप पर आ जाएगा और जो भी चैट करना चाहेगा वो चैट कर सकता है। तो इस तरह बहुत ही आसानी से आप भी अपना व्हाट्सएप का लिंक आप बना सकते हैं और व्हाट्सएप का लिंक आप क्रिएट कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो मेरा बेहद पसंद आया होगा। ऐसे कंटेंट के लिए आप मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you so much दोस्तों।